कर लेते हैं जहाँ की एक्शन नजर आ रहा है उसमें इस वक्त ऑयल एंड गैस स्पेस में देखिए IGL, MGL, GAIL, BPCL ये तमाम stocks आज शानदार तेजी यहाँ पर देखने को मिल रही है। कुणाल, कहीं पर कोई ट्रेड नजर आ रहा है आपको ऑयल एंड गैस स्पेस में? petronet lng की बात हम देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छी तेजी यहाँ पर है। petronet lng भी करीब पाँच परसेंट ऊपर है नतीजों के बाद। कहीं पर बीटीएसटी ट्रेड लेना चाहिए?
जितने भी ओएमसीज की बात की, BPCL है, IOC है या एचपीसीएल है, एक अच्छी खासी मोमेंटम है तीनों स्टॉक में से मुझे IOC में फिलहाल लग रही है। एक अच्छा खासा सपोर्ट कल के दिन में लिया हुआ है हंड्रेड एम ए का। आज पौने दो टके की मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल रही है। IOC खरीदारी करके चलने की सलाह मेरी रहेगी। लोअर लेवल पे हम जो एसएल मेंटेन करके चलेंगे यहाँ पे 165 का होगा। टारगेट की बात करते हैं तो टारगेट ऊपर 173 का है। 173 जैसे ही ब्रेक होता है ये 176 तक के भी टारगेट दिखाने के लिए रेडी है। तो IOC पे फोकस करके चलना चाहिए। और सामने आप petronet lng की बात की है, जिस हिसाब से फिलहाल स्टॉक ट्रेड कर रहा है 356 के अराउंड आज के आज स्टॉक में एक अच्छी खासी मोमेंटम दिखाई है। छह साढ़े छह टके के ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है, खरीदारी करके चलने की सलाह रहेगी। बट ऐसे थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ाएगा जिस हिसाब से स्टॉक अभी एक गति के साथ ट्रेड कर रहा है उसके हिसाब से। नीचे 334 का हम यहाँ पे एसएल मेंटेन करके चलेंगे। 356 के अराउंड स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। एसएल थोड़ा सा बढ़ाया, यानी कि छह सवा छह टका का एसएल है। टारगेट 375 का पहला और 375 जैसे ही ब्रेक होता है ऊपरी लेवल पे 400 तक के भी लेवल petronet lng दिखाने के लिए रेडी है। तो यस, पेट्रोनेट और IOC दोनों खरीदारी करके चलने की सलाह है।
वह मुझे लगा था कि शायद चलेगा और रफ्तार तो उसने दिखा दी है, वो है पीवीआर का। इस पर जरा जतिन आप बताइए, पंद्रह सौ रुपए के आसपास ये फिर से पहुँच गया है, अब और चलेगा पीवीआर क्या?
तो पीवीआर का एकदम से आज का चार्ट देखूं तो एक इम्पोर्टेंट ऑब्जर्वेशन में शेयर करना चाहूंगा कि एग्जैक्टली अपने 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो मेरे को लगता है कि आज का जो क्लोजिंग रहेगा वो बहुत ही क्रूशियल रहेगा। कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर जो उसके ऊपर सस्टेन करता है तो हमें लगता है कि एक लॉन्ग टर्म ट्रेंड रिवर्सल हो सकता है। और कंसिडरिंग कि ये शेयर थोड़ा अंडर परफॉर्मिंग रहा है, अगर जो सस्टेन करता है तो हमें लगता है कि आने वाले दिनों में एक शार्प रनअप हमें देखने मिल सकता है। साइंस है लेकिन कंफर्मेशन आज या कल के ट्रेडिंग सेशन में मिल जाना चाहिए। हमें लगता है कि एक वेट एंड वॉच की सिचुएशन करंटली है, लेकिन कीप ऑन द रेडार।
ठीक है, पीवीआर को लेकर ये व्यू। आज आप देखेंगे तो जो टायर वाले जो stocks हैं वहां पर आपको तेजी दिखेगी। सीएट ऊपर है, अपोलो टायर ऊपर है। इसके अलावा अगर आप दिग्गज स्टॉक भाव के लिहाज से MRF के देखेंगे तो चार परसेंट ऊपर MRF कारोबार कर रहा है।
पांच हजार चार सौ पिचानवे रुपए आज इसने प्लस किए हैं और भाव हो गया है एक लाख सैंतीस हजार चार सौ निन्यानवे रुपए का। यह है MRF का भाव। टायर स्टॉक सारे के सारे आप लेके आइए, सी एट, अपोलो या फिर MRF. कुणाल जी आप जरा बताइए, एक राउंड की छोटी सी प्रॉफिट टेकिंग इसमें आई थी और फिर से हम तेजी का माहौल देख रहे हैं इन टायर stocks में। आपको बढ़िया क्या लग रहा है सर, और क्या कहीं ये लग रहा है कि राइड के मौके फिर से बन रहे हैं?
काफी अच्छी मोमेंटम रिसेंट डेज में हमें जितने भी टायर स्टॉक है उन सब में देखने को मिल चुकी है। सी एट पकड़ लीजिए, जेके पकड़ लीजिए, MRF है, अपोलो टायर है, सारे के सारे मोस्टली स्टॉक में एक अच्छी खासी मोमेंटम हमें देखने को मिली है। लेकिन उसमें अगर एक पर्टिकुलर स्टॉक जहाँ पे एक अच्छी खासी मोमेंटम हमें देखने को मिल सकती है वो है सी एट। अब सी एट का चार्ट देखिए, बहुत ही बढ़िया मोमेंटम है। आ, कल के जो कल जो गिरावट हमें देखने को मिली है वहां पे हंड्रेड एम ए का सपोर्ट दिया हुआ है, हैमर कैंडलस्टिक फॉर्मेशन बनाई है और आज के दिन में जो हाई बनाया है वो कल के हाई के ऊपर, यानी कंफर्मेशन भी मिल चुका है सी एट लिमिटेड का। खरीदारी करके चलने की सलाह रहेगी। पर्टिकुलर स्टॉक में 2640 के अराउंड ट्रेड करा है, 2640 के एसएल के साथ। अगर मैं एसएल की बात करूं तो नीचे में हम 2500 का हमारा एसएल रहेगा। एसएल थोड़ा सा बढ़ाएगा क्योंकि वॉलेटिलिटी ज्यादा है, बट टारगेट भी उतनी अच्छे देखने को मिल सकते हैं। तो 2500 के एसएल हम मेंटेन करके चलेंगे। ऊपर में 2750 का पहला टारगेट है और जैसे ही सत्ताईस सौ पचास ब्रेक करेगा 2920 तक के भी टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं। तो सी एट पे फिलहाल नजर बनाए रखने की सलाह रहेगी।
फोकस करते हैं बजट रिलेटेड stocks पे और आज भी हम देख रहे हैं कि चुनिंदा stocks में आ, कल की तेजी आज भी कंटिन्यू होते हुए नजर आ रही है और बजट में वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर बड़ी घोषणा से antony waste का शेयर आज 15 परसेंट की जोरदार तेजी दिखा रहा है। पिछले तीन दिनों में ये स्टॉक करीब 45 परसेंट भाग चुका है। क्या वजह है बजट रिलेटेड अनाउंसमेंट से कंपनियों को कंपनी को क्या फायदा हो सकता है, डिटेल्स समझते हैं अभिषेक सत्यव्रतन से। अभिषेक बताइए।
जी पूजा, दरअसल 45 नहीं 35 परसेंट तीन दिनों में ये शेयर दौड़ गया है और उसकी वजह यह है कि देखिए बजट में वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर, वाटर ट्रीटमेंट को लेकर, सीवेज को लेकर कुछ आएगा, इसकी उम्मीद हम करके चल रही, चल भी रहे थे और बजट से पहले भी ये शेयर चल रहा था antony waste हैंडलिंग का। और वित्त मंत्री ने काफ़ी बड़े ऐलान किए हैं। ये कहा है कि 100 शहरों में वाटर ट्रीटमेंट, वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर काफ़ी फोकस किया जाएगा, उसके उन एरियाज को लेकर, सीवेज ट्रीटमेंट पर भी। और केंद्र सरकार, राज्य सरकार और मल्टीलेटरल बैंक मिलके ये सारा काम निश्चित करेंगे। आपको बता दें कि antony waste हैंडलिंग ये जो कंपनी है 2021 में इसका आईपीओ आया था और इशू प्राइस था तीन सौ पंद्रह रुपए, आज आठ सौ रुपए भी इसने पार किया, तो उसे आप समझ सकते हैं कि रफ्तार कितनी गजब की रही है। दरअसल जो सरकार का फोकस है बजट में वो है वाटर सप्लाई पर, सीवेज ट्रीटमेंट पर और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पर। तो antony waste हैंडलिंग इसमें एक जो सेगमेंट है वो है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट वाला, वो काम ये करती है। वेस्ट मैनेजमेंट, कचरे का कलेक्शन, सड़कों की सफाई, मलबे की प्रोसेसिंग, ये तमाम काम ये Antony Waste हैंडलिंग करती है। अगर इसके हम प्रदर्शन की बात करें, इसमें अगर हम इसके सेहत की बात करें कंपनी की, तो जून तिमाही में कंपनी की जो आय है 11% वो बढ़ी है। कलेक्शन और डिस्पोजेबल जो बिजनेस है वहां पर प्रदर्शन बहुत ही शानदार रहा है। और यही नहीं, पुणे के वेस्ट टू एनर्जी प्लांट का भी क्षमता विस्तार कंपनी ने किया है और पिछली तिमाही में 2800 टन की कंपोस्ट बिक्री की है। तो एक और ये छोटा वर्टिकल इनका हो जाता है जब ये वेस्ट मैनेजमेंट करते हैं। तो मुंबई में कंस्ट्रक्शन और डेबरी प्रोसेसिंग प्लांट ये कंपनी लगाने जा रही है, तो निश्चित तौर पर आगे भी इसके लिए मौके हैं। सरकार ने घोषणा बजट में करी दी है। आपको बता दें कि 22 जुलाई को, यानी कि बजट से एक दिन पहले ये शेयर 14% चला था। कल तो ये कितना आ, हमने देखा था कि 3% के आसपास की तेजी, तेजी रही और आज हम देख रहे हैं कि 15% की सॉलिड तेजी Antony Waste हैंडलिंग के शेयर में देखने को मिल रही है।
बिल्कुल, तो पैंतीस परसेंट की तेज़ी ये स्टॉक दिखा चुका है पिछले कुछ दिनों में ही, और आज भी देखेंगे तो पंद्रह परसेंट की तेज़ी है। वजह अभी अभिषेक आपको बता भी रहे थे, बजट में वाटर वेस्ट मैनेजमेंट से जुड़ी काफ़ी सारी घोषणाएं हुई थी, उस पर फोकस था और इससे यहाँ पर Antony Waste हैंडलिंग को फ़ायदा होने की बात आ, की जा रही है। चलिए एक बार लेते हैं इस पर। हमारे साथ रजत शर्मा जुड़ चुके हैं, लेकिन उनसे संपर्क नहीं हो पा रहा है। कोई नहीं, चलिए इस पर एक टेक्निकल राय ले लेते हैं। जतिन, आप बताइए, Antony Waste ऑलरेडी काफ़ी शानदार अनुभव दिखा चुका है, लेकिन बजट अनाउंसमेंट्स के बाद भी अभी भी स्टॉक ऊपर है। क्या यहाँ और भी तेज़ी देखने को मिल सकती है? बने रहे स्टॉक में।
आ, इसका कोड मेरे को प्लीज रिक्वेस्ट है कि बताएं please.
Antony waste, A N T O N I, Antony waste, इसका code name A W H C L N S E पर। Antony waste हैंडलिंग सेल 780 के आसपास, 785 पर इस वक्त कारोबार कर रहा है ये स्टॉक।
राइट, अगर जो मैं ये इसका चार्ट देखूँ तो डेफिनेटली एक अप ट्रेंड में है। अ, इसमें अ, कभी भी अगर जो गिरावट आती है तो इसमें बाय करने की सलाह रहेगी। ऑल टाइम पे चल रहा है तो आई डोंट थिंक सो के ट्रेंड की कोई गुंजाइश है। डेफिनेटली एक अप ट्रेंड में है। अ, खाली इसमें एक ये ध्यान रखना है कि अराउंड 600 से 825 लास्ट तीन दिनों में अराउंड 200 से 225 पॉइंट्स की एक रैली ऑलरेडी आ चुकी है, तो इसमें अ, एक बाय ऑन डिप की सलाह रहेगी 740, 720, जहाँ पे उसके लोअर टाइम फ्रेम चार्ट्स पे सपोर्ट बन रहे हैं, तो अगर जो वहां तक आता है तो वहां पे एक फ्रेश एंट्री बनती है। ओवरऑल ट्रेंड जो है वो पॉजिटिव है। शॉर्ट टू मीडियम टर्म में 850, 875 तक के लेवल्स भी हमें ये स्टॉक दिखा सकता है।